Hi guys, welcome back to my channel and uh, today we are going to discuss the important cue cards for October month. So जिन भी स्टूडेंट्स का October month में एग्ज़ाम है उनको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं स्पीकिंग की। जो भी स्पीकिंग के IMPORTANT cue cards है वो आप ये वाले cue cards को अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लें तो आपके बहुत ही अच्छे से स्पीकिंग के स्पीकिंग में से बैंड आ जाएँगे। सो uh, ये सभी वही cue cards हैं जो इस बार जो रिपीट हो रहे हैं एग्जामिनर्स जो रिपीट्स कर रहे हैं। तो October month में जितने भी cue cards पूछे जा रहे हैं वो सभी मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ। सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट cue कार्ड से। फर्स्ट क्यू कार्ड है describe a new shop open in your city. कोई भी नई शॉप आपके सिटी में ओपन हुई है उसके बारे में डिस्क्राइब करना है आपको। And the second one is describe a foreign music event that you enjoyed. किसी भी फॉरेन म्यूज़िक इवेंट को आपने इंजॉय किया था उसके बारे में आपने बताना है। Then sports program do you like to watch, कौन सा स्पोर्ट्स प्रोग्राम है जो आपको देखना बहुत पसंद है। And describe a person who often help others, किसी भी ऐसे पर्सन के बारे में बताना है आपको जो हमेशा ही दूसरों की हेल्प करना उसको अच्छा लगता है। And next one is describe a traditional festival of your country. आपकी किस कंट्री का कोई भी ट्रेडिशनल फेस्टिवल है उसको आपने डिस्क्राइब करना है। And then describe your daily routine, आपका डेली रूटीन क्या है उसको आपने डिस्क्राइब करना है। और ये सभी बहुत ही IMPORTANT cue cards हैं, आप अच्छी तरह से इनको प्रिपेयर कर लें। October month में बच्चों से यही क्वेश्चन है जो cue cards है जो पूछे जा रहे हैं। And the next one is describe a special speech when you gave to your friends. किसी भी कोई स्पीच के बारे में बात करना है जो आपने अपने फ्रेंड्स को दी थी। And the next one is describe a water activity you enjoyed. किसी भी वाटर एक्टिविटी के बारे में बताना है जो आप इनने इंजॉय की थी। और ये वाला cue cards बहुत ही ज़्यादा रिपीट हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा अलग-अलग सिटीज़ के बच्चों से यही क्यू कार्ड है जो अगेन एंड अगेन पूछा जा रहा है। आप इसको अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लें। Describe a time you spend with your younger child. किसी भी आप, आपने कभी अपने यंगर चाइल्ड के साथ आ, किसी भी यंगर चाइल्ड के साथ है जो टाइम स्पेंड किया है उसके बारे में बताया बताना है आपके। एंड इसको ऐसे भी आ सकता है describe a time you spend with younger child. You are नहीं लगेगा यहाँ पे, सॉरी ये बाय मिस्टेक लिखा गया। जो आप किसी भी मतलब यंगर चाइल्ड के साथ आपने जो टाइम स्पेंड किया है उसको आपने डिस्क्राइब करना है। इस क्यू कार्ड को आप अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लें। And then you describe a unique activity you did. कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो यूनिक है आपने वो की, तो इसके बारे में ये थोड़ा डिफिकल्ट है, ये भी, ये भी आपको अच्छी तरह से प्रिपेयर करना होगा। And describe a rule do you don't like at school. किसी ऐसे रूल के बारे में बताना है जो आपको स्कूल में नहीं पसंद था। And Next is describe a historical period you want to know more. ये बहुत बहुत बार जो पूछा जाता है cue cards जो लास्ट पिछले मंथ से उस उनमें से भी पिछले मंथ्स में भी ये बहुत बार पूछा गया था। ये वाला क्यू कार्ड बहुत ही कॉमन है, एग्जामिनर्स इसको पूछते ही रहते हैं। तो इसको आपको अच्छी तरह से प्रिपेयर करना होगा कि किसी भी हिस्टोरिकल पीरियड के बारे में आपने बताना है जिसके बारे में आप और ज़्यादा जानना चाहते हो। And then describe a place you want to visit in your country. आप अपनी कंट्री में किसी ऐसी प्लेस को डिस्क्राइब करना है जहाँ पे आपको विजिट करना, जहाँ पे आप विजिट करना चाहते हो। And then describe a rule in your school you don't like. ये अभी रिपीट हो गया, बच्चों से ये रिपीट हो रहे हैं question. And then describe a time when you visited in the park. कोई भी ऐसे टाइम के बारे में बात करना है जब आपने किसी पार्क में विजिट किया था। And then describe a job you think is interesting. किसी भी ऐसी जॉब के बारे में बात करनी है जो आपको इंटरेस्टिंग लगती है, जो आपको लगता है ये जॉब बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी। And then describe a occasion when you need to wait for long time. ये भी पुराना ही क्यू कार्ड है, uh, किसी भी ओकेजन के बारे में बताना है uh, जो जहाँ पे आपने किसी की बहुत ही लॉन्ग टाइम पे वे, वेट की थी, ठीक है। सो, इन सभी cue cards को बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर कर लें, आपको स्पीकिंग में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। डिस्क्राइब योर ड्रीम हाउस, ये भी अपने ड्रीम हाउस के बारे में बताना है। And describe a person who moved to a new place, किसी ऐसे के पर्सन के बारे में बताना है जो नई प्लेस पे मूव हो गया है। And then discuss someone who speak your native language from other culture, कोई भी और कल्चर का इंसान जो आपकी नेटिव लैंग्वेज को स्पीक करता है। And then describe a piece of clothing, किसी भी पीस ऑफ क्लोथिंग को आपने डिस्क्राइब करना है। And then describe an occasion when you waiting someone, किसी ओकेजन के बारे में बात करना है जहाँ पे आपने किसी की वेट की थी। सो, uh, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप सभी इन cue cards को uh, अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लें। एंड जिनका भी October month में एग्ज़ाम होने जा रहे हैं उनके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप रियल एग्ज़ाम मटेरियल बाय करना चाहते हैं लास्ट सम मंथ्स का, तो um, आप ए, बहुत ही लेस प्राइस में आपको ये मटेरियल जो मिल जाएगा ऑल मॉड्यूल्स का, और with the recent and trending जो cue cards हैं उनके वो भी आपको मिलेंगे, ठीक है। सो, जो भी बच्चा रियल एग्जाम मटेरियल बाय करना चाहता है वो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे मुझे मैसेज कर सकता है। एंड ये आपके लिए रियल एग्जाम मटेरियल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इसमें इतना मटेरियल है आपको जिनको भी एग्ज़ाम होने जा रहे हैं उनको किसी भी बुक से प्रिपरेशन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। साथ ही में आपको ये भी पता चल जाएगा कि रियल एग्ज़ाम कैसा होता है, कि कौन-कौन से टाइप के क्वेश्चन आते हैं। सो आपकी थोड़ा कॉन्फिडेंस लेवल भी हाई हो जाएगा उसके साथ, और साथ ही साथ में आपकी प्रैक्टिस भी बहुत ही अच्छे से हो जाएगी। सो um, बहुत ही अच्छा मीडियम है ये ये जिस पे जिससे आप जो प्रिपरेशन है जो कर सकते हैं। सो, जो भी पर्सन है जिनको भी रियल एग्ज़ाम मटेरियल चाहिए वो आपको बहुत ही लेस अमाउंट में ऑल मॉड्यूल का मिल जाएगा। वो मुझे नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you students.